हेलो डियर फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का Electrical khajana में। तो डियर फ्रेंड, आपसे कंफर्म करना चाहूँगा, icg Indian Coast Guard की रिक्रूटमेंट आउट हो गई है, न्यू रिक्रूटमेंट है 2023 का। तो आप सभी टेक्निकल स्टूडेंट आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मतलब अगर जिन्होंने diploma या फिर BTech इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक ब्रांच से कर रखा है तो वो इस फॉर्म को बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस चैनल का काम है टेक्निकल वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन नोटिफिकेशन अपडेट आप सभी तक प्रोवाइड करना। तो जितनी भी टेक्निकल वैकेंसी आती हैं उनका इन्फॉर्मेशन नोटिफिकेशन अपडेट हम आप सभी तक प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आप सभी तक ऑल इंडिया रिलेटेड कोई भी टेक्निकल वैकेंसी हो उसका सारा इन्फॉर्मेशन आप सभी तक पहुँचते रहे, तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इस चैनल का काम ही यही है। तो आप सब देख सकते हैं icg का नोटिफिकेशन आप सबके सामने है। यहाँ पे ये जो फॉर्म है भरा जाएगा, 25 जनवरी से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा, 9 फरवरी तक ये फॉर्म भरा जाएगा। अगर हम टोटल पोस्ट की बात करें तो अभी 71 पोस्ट निकल के आ रही है, लेकिन हम बात करने वाले हैं टेक्निकल वैकेंसी के बारे में सिर्फ। तो आप देख सकते हैं आप सबके सामने वैकेंसी डिटेल्स खुल चुका है और यहाँ पे जो टेक्निकल की वैकेंसी है इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक की, इलेक्ट्रॉनिक की 6 पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल की 14 पोस्ट है। अगर हम टोटल टेक्निकल की पोस्ट देखें तो 20 पोस्ट निकल के आ रही है। इसमें एससी का 3 पोस्ट, एसटी का 2 पोस्ट, ओबीसी का 5 पोस्ट, ईडब्ल्यूएस का 1 पोस्ट, यूआर का 9 पोस्ट आया है। तो अगर हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख रहे हैं, यहाँ पे टेक्निकल मैकेनिकल के स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और आप सभी का जो डीओबी होना चाहिए उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के 2002 के बीच में डीओबी डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। एज में छूट मिलेगा, 5 साल का छूट मिलेगा आप सभी के एज में, ठीक है, अगर मेल है तो। और आप सभी का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेंशन है यहाँ पे, should hold an engineering degree for recognise institute. आप सभी का बी ई BTech होना चाहिए मैकेनिकल ब्रांच से, या फिर diploma भी है मैकेनिकल ब्रांच से तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए नीचे कह रहा है ना कि diploma with physics and mathematics in circumstance. उसके बाद सेम इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक के लिए भी यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब कि उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के 2002 के बीच में डीओबी होना चाहिए, 5 साल का छूट मिलेगा अगर आप मेल है तो। और आप सभी का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इसमें भी बी BTech होना चाहिए इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक ब्रांच से, या फिर diploma भी एलिजिबल होगा इस फॉर्म के लिए। अगर हम इसके एग्जाम पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे दो सेक्शन में पेपर होगा, सेक्शन 1 होगा, सेक्शन 2 होगा। दोनों सेक्शन में पासिंग मार्क लाना अनिवार्य है। पहले सेक्शन में मिनिमम 20 नंबर लाना अनिवार्य है और दूसरे सेक्शन में मिनिमम 30 नंबर लाना अनिवार्य है। पासिंग मार्क अगर आप क्वालिफाइड करते हैं उसके बाद कट ऑफ बनेगा, अगर कट ऑफ को आप क्लियर करते हैं तो वही आपका लास्ट सिलेक्शन होगा। आप अपना एग्जाम पैटर्न यहाँ पे देख सकते हैं। पहले पेपर में सेक्शन 1 में आप सभी का English reasoning, general science, mathematics और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन इंक्लूड रहेंगे। और आप सभी के जो सेकेंड सेक्शन होगा आप सभी का ब्रांच के रिलेटेड क्वेश्चन इंक्लूड होंगे। अगर आप इलेक्ट्रिकल हैं तो इलेक्ट्रिकल के, मैकेनिकल हैं मैकेनिकल, और सिविल है तो सिविल के, सॉरी सिविल है, इलेक्ट्रॉनिक है तो इलेक्ट्रॉनिक के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। 2 घंटे का समय दिया जाएगा। तो अगर आप फर्स्ट स्टेज क्वालिफाई करते हैं तो आप सभी को सेकंड स्टेज में P E T, P S T होगा, physical standard test, physical efficiency test, जिसमें आप सभी का running, high jump, long jump, ये सभी सारी सारी चीज़ें हो सकती हैं।
बाकी फॉर्म भरने का जो चार्ज है वो ढाई सौ रुपये पर कैंडिडेट है, ठीक है, ढाई सौ रुपये पर कैंडिडेट है। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो एक भी रुपये नहीं लगेगा। How to apply, form को कैसे अप्लाई करेंगे, फॉर्म अप्लाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ देंगे, लिंक पर क्लिक करके फॉर्म को बड़े आराम से अप्लाई कर लीजिएगा। फॉर्म अप्लाई किया जाएगा पच्चीस जनवरी से लेकर के नौ फरवरी तक फॉर्म अप्लाई किया जाएगा। तो आपके पास समय बहुत कम है। आज आपका जब आज आपका सभी का छब्बीस सत्ताईस तारीख हो चुके हैं, तो फॉर्म बड़े जल्दी से आराम से अप्लाई कर लीजिएगा। अगर कोई दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी प्रॉब्लम परेशानी दूर कर सकते हैं, ठीक। तो अब बाकी आपका यहाँ पे एग्जाम सिटी मेंशन है, कहाँ कहाँ एग्जाम सिटी लग सकता है। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि तो आप जहाँ पर रहते हैं अपने उस प्लेस से तीस किलोमीटर के आसपास एग्जाम सेंटर ले सकते हैं, ठीक। तो देखिए सेकेंड स्टेज क्वालिफाई करने के बाद लास्ट स्टेज में मेडिकल वगैरह होगा। मेडिकल में थोड़ा इसका मेडिकल टफ होता है। आँखों का रोशनी सही होना चाहिए, सिक्स बाई सिक्स से लेकर के सिक्स बाई नाइन के रेशियो में आप सभी का आँख का रोशनी होना चाहिए। चेस्ट एक्सपेंड करनी चाहिए आपके पाँच सेमी, और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है, जैसे टैटू वगैरह नहीं होना चाहिए। तो ये डिफेंस से रिलेटेड जॉब है, इसलिए यहाँ पे इतनी सारी मेडिकल चीज़ें देखी जा रही हैं। बाकी अगर आपको कोई पर्सनली चीज़ें पूछनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल हमारा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी था आप सभी को नोटिफिकेशन नोटिफाइड करना था, ताकि आप सब जान पाएँ कि इंडियन कोस्ट गार्ड में टेक्निकल की वैकेंसियाँ भी आती हैं और आई हैं। आप सभी आराम से फॉर्म अप्लाई कर सकें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. See you next time. Thank you.